तो फाइनली गाइस ठीक दो दिन पहले यानी कि बीते शुक्रवार 9 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी शाहिद कपूर और कृति सेनन की फिल्म Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. और ये फिल्म दर्शकों को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है और यही वजह है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। जब दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म ने अपने फर्स्ट डे पर जो कलेक्शन किया था वो तो किया ही था, उसके बाद दूसरे दिन के कलेक्शन में हमें काफी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला और आज तीसरा दिन है यानी कि फिल्म का आज पहला संडे है। तो दोस्तों आज एक बार फिर से कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ती हुई हमें नजर आ रही है। तो फिल्म का सिनेमाघरों में तीसरा दिन है यानी कि पहला संडे है। तो फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya अपने पहले दो दिनों में ऑफिशियली इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज तीसरे दिन का क्या हाल है, कौन से शहर में फिल्म की कितनी ऑक्यूपेंसी चल रही है, कितने शोज है, कितने हाउसफुल है, कितने खाली है, सारी बातें इस वीडियो में करेंगे और तीन दिनों का world wide box office collection कितना हो जाएगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप शाहिद कपूर को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं और अगर आपको भी Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya फिल्म पसंद आई है तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya की, तो ये एक हिंदी लैंग्वेज की science fiction romantic comedy drama film थी जिसमें शाहिद कपूर और कृति सेनन अहम किरदारों में नजर आए। फिल्म को डायरेक्ट किया था अमित जोशी और आराधना, आराधना शाह ने। फिल्म को प्रोड्यूस किया था दिनेश विजन और ज्योति देशपांडे और लक्ष्मण टेकर ने। अगर मैं फिल्म के बजट की बात करूं तो उतना ज्यादा बजट नहीं था फिल्म का, लगभग 50 करोड़ रुपए के बजट में ये फिल्म बनी है और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर हिट और सुपर हिट होने के लिए ज्यादा नहीं सिर्फ 75 से 80 करोड़ रुपए कमाने। लेकिन फिलहाल ये फिल्म अपना बजट रिकवर कर चुकी है। जहां दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि फिल्म ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर सात करोड़ दो लाख रुपए की पूरे इंडिया से नेट कमाई की थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था अपने पहले दिन का वो चौदह करोड़ चार लाख रुपए था। उसके बाद दूसरा दिन आता है सैटरडे का। तो दोस्तों सैटरडे में सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए फिल्म ने लगभग 10 करोड़ रुपए की कमाई कर दी और यहां पे सिर्फ दो दिनों में फिल्म Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya 17 करोड़ रुपए इंडिया से नेट कर चुकी है। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 21 करोड़ 50 लाख रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए हैं 12 करोड़ रुपए और कुल मिला के फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई है दो दिनों की वो 33 करोड़ 50 लाख रुपए हो चुकी है। जा दोस्तों दो दिनों में 33 करोड़ 50 लाख रुपए पूरे वर्ल्ड में कमा चुकी। तो आप कह सकते हैं कि अपने वीकेंड पर एक अच्छा खासा कलेक्शन करने में ये फिल्म कामयाब हो रही है। और आज तीसरा दिन है यानी कि फिल्म के लिए बहुत अहम दिन है। अब यहां पे अगर तीसरे दिन की आज मैं बात करूं तो दोस्तों मुंबई के अंदर आज जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है वो 26% की है। आप अंदाजा लगाइए आज फिल्म को लेकर कितना क्रेज है।
फिल्म के पास 875 शोज है आज संडे के दिन। दिल्ली एनसीआर की अगर मैं बात करूं तो यहां पे आज जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है वो 22 यानी कि 22% की है। फिल्म के पास 1140 शोज है। पुणे के अंदर बहुत अच्छी ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट है आज मॉर्निंग की ही, 30% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी आज यहां पे। बेंगलुरु के अंदर आज मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी 25% से ज्यादा की है। हैदराबाद के अंदर 25% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, कोलकाता के अंदर 9% की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी। और दोस्तों ये मैं मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी की बात करना हूं, आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट के जो शोज रहेंगे वो ज्यादातर हाउसफुल रहेंगे। चेन्नई, सूरत, जयपुर, चंडीगढ़, भोपाल, लखनऊ, हर जगह से बहुत अच्छी खबर आ रही है, यानी कि आज पूरी तरह से संडे हाउसफुल जाने वाला है, यानी कि ज्यादातर शोज आज पूरी तरह से हाउसफुल रहने वाले। तो यहां पे अगर आज मैं तीसरे दिन के कलेक्शन की बात करूं तो मेरे ख्याल से आज फिल्म कम से कम तेरह करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर जाएगी। और फिल्म सिर्फ तीन दिनों में, सिर्फ तीन दिनों में तीस करोड़ रुपए इंडिया से नेट कमा रही है। तो वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड कमाई है वो लगभग पचपन करोड़ रुपए के आसपास पहुंच रही है। जी हाँ दोस्तों, पचपन करोड़ रुपए, पचास करोड़ रुपए का आंकड़ा ये फिल्म तीन दिनों में पार कर रही है और फिल्म का बजट पचास करोड़ रुपए ही था। तो अगर एक हफ्ता भी फिल्म ने अच्छे से खींच लिया, यानी कि अब कल से जो मंडे शुरू होगा, अब आने वाला जो संडे रहेगा उस तक अगर फिल्म ने अच्छा कर लिया तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट हो जाएगी। लेकिन दोस्तों फिर भी आपको कैसे लगी ये फिल्म कमेंट में जरूर बताइएगा।